Hi everyone, welcome back to my cooking channel. तो आज मैं आप सभी के साथ पत्ता गोभी, आलू और मटर की सूखी सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और एकदम फटाफट से बन करके तैयार भी हो जाती है। तो बहुत ही कम तेल मसालों के साथ आज मैं इस सब्ज़ी की रेसिपी को बनाऊँगी। तो बहुत ही छोटी सी वीडियो है, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि आज की ये रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए विंटर स्पेशल पत्ता गोभी की सब्ज़ी की रेसिपी मैं शुरू करती हूँ बनाना। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पत्ता गोभी लिया है, जिसे मैंने पत्तों को अलग करके अच्छे से धो लिया है और धो करके मैंने इसे बिल्कुल बारीक बारीक से कट कर लिया है। तो नाइफ़ से जब आप कट करेंगे तो ये बहुत ही बारीक से कट हो जाती है। अब सब्जी में डालने के लिए मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिसके छिलके को मैंने छील करके आलू को पानी में रख दिया ताकि आलू काले ना पड़े। साथ ही में मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप फ्रेश मटर। तो अभी मटर का सीज़न है तो अभी मार्केट में बहुत ईजिली मटर मिल जाती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने आलू को कट कर लेती हूँ। तो आलू को हमें बहुत छोटे छोटे पीसेस नहीं करने हैं। तो इस तरीके से मैंने आलू को बीच से कट किया है और एक आलू के मैं यहाँ पे तीन पीस इस तरीके से कट करूँगी। तो आलू के पीसेस आपको इस तरीके से बड़े बड़े ही यहाँ पे रखने हैं। तो इसी तरीके से मैंने सारे आलूओं को यहाँ पे देखिए कट कर लिया है। तो चलिए इसे मैं रखती हूँ साइड पे और सबसे पहले मैं यहाँ पे एक झटपट सा मसाला तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक ग्राइंडिंग जार लिया, इसमें मैं चार हरी मिर्च जो कि लाल हो चुकी है तो मैं इसे ही लूँगी, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और सब्ज़ी में कलर भी बढ़िया आ जाएगा। साथ ही में एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़े से मैंने यहाँ पे लहसुन लिए हैं। तो सारी चीज़ों को फटाफट से ग्राइंडिंग जार में ऐड कर देंगे और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे साबुत जीरा ले रही हूँ। अब यहाँ पे दो से तीन चम्मच पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है और इसका एक फाइन सा पेस्ट बना करके मैं तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे मसाले पिस चुके हैं। तो अभी मैं इसे रखती हूँ साइड पे। तो चलिए मैं सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है और इसमें मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। मैं जनरली जो भी सब्ज़ी वगैरह जो बनाती हूँ तो उसमें मैं सरसों के तेल का यूज़ करती हूँ। अब यहाँ पे मैं चौथाई चम्मच साबुत जीरा, चौथाई चम्मच हरा सौंफ, दो तेज़ पत्ता और चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी का पाउडर ऐड किया है। अब यहाँ पे मैं अपने कटे हुए आलू को ऐड कर दूँगी। अब आलू को दो से तीन मिनट तक यहाँ पे अच्छे से भूनेंगे, यानी कि थोड़ी सी यहाँ पे आलू जो है ट्रांसपेरेंट हो जाए उतना ही हमें यहाँ पे भूनना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आलू हमारी एकदम से अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। तो अभी जो मैंने ग्राइंडिंग जार में मसाले को पीस करके रखा था ना, उसे मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। साथ ही में टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे नमक ऐड किया है और साथ ही में मैं यहाँ पे जो मटर को रखा था, मटर को भी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो मटर को मैंने उबाला नहीं है, मैंने यहाँ पे कच्ची वाली मटर का यूज़ किया है। तो इस तरीके से जब आप पकाएंगे तो ये मटर भी यहाँ पे कुक हो जाएगी। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक बड़े साइज़ की टमाटर। तो एकदम से लाल वाली देसी टमाटर है, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आती है सब्जी में। तो इसके जो डंठल है उसे मैंने कट करके हटा दिया है और इस तरीके से मैं यहाँ पे टमाटर को भी बड़े बड़े पीसेस में कट करके डालूंगी।
जब टमाटर, आलू और मटर के साथ अच्छे से भूनेंगे ना तो यहाँ पे ये खुद ब खुद मैश हो जाएगी। बारीक काटने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसे ढक करके दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकने देती हूँ, ताकि सारे हमारे जो मसाले हैं, आलू, टमाटर, मटर, सारी चीज़ अच्छे से यहाँ पे कुक हो जाए। यानी कि फिफ्टी परसेंट तक हमें यहाँ पे आलूओं को कुक कर लेना है। तो अब मैं इसे दोबारा से ढक करके फिर से भून रही हूँ। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारे आलू, मटर और मसाले को जो मैंने ऐड किया था, सारी चीज़ें यहाँ पे एकदम बढ़िया से भून चुकी है। तो मैं यहाँ पे सूखे मसाले में एक चम्मच धनिया का पाउडर, हल्दी का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे जीरे का पाउडर ऐड नहीं किया क्योंकि जो मैंने मसाले को पीसा था उसमें मैंने साबुत जीरा पीस लिया था। तो इस तरीके से सारे मसालों को एक बार अच्छे से भून लेंगे और जब यहाँ पे मसाले भून जाएंगे ना सब्जी में, तो यहाँ पे जो मैंने पत्ता गोभी को कट करके रखा था उसे भी मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैं पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करूँगी क्योंकि पत्ता गोभी में ऑलरेडी जब ये पकती है तो इसमें पानी रिलीज़ हो जाती है, तो उसी पानी से यहाँ पे हमारी ये सब्ज़ी कुक हो जाएगी। कोई भी हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब पत्ता गोभी डालने के बाद मैं इसे अच्छे से चला देती हूँ ताकि जो मसाले हैं वो तले में चिपक ना जाए और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे ढक करके दो से तीन मिनट तक पहले अच्छे से पकने देंगे। अब जिस ग्राइंडिंग जार में मैंने मसाले को पीसा था ना, उसमें मैंने दो चम्मच भर पानी, बस सिर्फ दो चम्मच, आप देख रहे हैं ना, दो चम्मच भर पानी मैंने डाल करके, क्योंकि उसमें बहुत सारे मसाले लगे हुए थे, तो मैंने उन मसालों को इसमें धो धा करके ऐड कर दिया है। अब मैं इसे ढक करके आराम से चार पाँच मिनट तक अच्छे से कुक होने देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी पत्ता गोभी से ऑलरेडी पानी रिलीज़ हो चुकी है और इसी पानी से हमारे जो आलू, मटर, सारी सब्जियाँ जो हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है। एकदम बढ़िया से यहाँ पे हमारे आलू जो है ना अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। बट अभी हमारी जो पत्ता गोभी है वो थोड़ी सी और हमें इसे कुक करनी है, तो मैं इसे ढक करके चार से पाँच मिनट तक फिर से पकने देती हूँ। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही मैं इसे पका रही हूँ। तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमारी ये जो सब्जी है ना बहुत ही बढ़िया से एकदम से ड्राई सी हो चुकी है। इसका जो पानी रिलीज़ हुआ था वो भी सूख चुका है। तो अब मैं यहाँ ऊपर से ऐड कर रही हूँ एक चम्मच गर्म मसाले का पाउडर। मैंने यहाँ पे गोल्डी गरम मसाला यूज़ किया है। यदि आपके पास ये नहीं है तो आप एक चम्मच किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर हमारी सब्जी में आ जाएगी। तो ये लीजिए हमारी ये सब्जी बन करके तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। तो मैंने इसे सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और ये देखिए बिल्कुल ही ड्राई सी हमारी ये pattagobhikisabji बन करके तैयार हुई है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप इसे गर्मा गर्म राइस के साथ, प्लेन वाली रोटी के साथ या पराठे के साथ, किसी के भी साथ खाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है। तो बहुत ही कम तेल मसालों में मैंने सब्जी को बना करके तैयार किया है। बहुत ही डिलीशियस ये सब्जी बन करके तैयार होती है। मैं ज़्यादातर इस सब्जी को लंच में ही बनाती हूँ क्योंकि राइस के साथ ही मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो इस तरीके से आप भी एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो अभी सीज़न है इन सब्जियों का, तो इस तरीके से आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
बिना किसी ताम झाम के घर के बेसिक से मसालों से ही मैंने इसे बना करके तैयार किया है। तो यदि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.